ॐ नमः सिद्धेभ्यः। नमो जीर्णाणम सभी को सादर शुद्धात्म वंदन।
अष्टाह्निका महापर्व का यह आज दूसरा दिवस, कार्तिक कृष्णा अष्टमी का यह शुभ मंगल दिवस है। अष्टमी भी शाश्वत पर्व है और देखिए अष्टाह्निका भी महापर्व जो शाश्वत महापर्व है, जो आठ दिन के लिए होते हैं, अष्टमी से लेके पूनम तक यह चलते हैं। इन अष्टाह्निका महापर्वों के समय चतुर्निकाय के देव नंदीश्वरद्वीप जाकर वहाँ पर पूजन अर्चन करते हैं। चारों दिशाओं में तेरह तेरह जिनालय, अकृत्रिम जिनालय विराजमान है, जिसमें प्रत्येक जिनालय में, अकृत्रिम जिनालय में 108 108 जिन प्रतिमाएं सुशोभित हो रही हैं। तो ऐसे यह अकृत्रिम चैत्यालयों से सुसज्जित आठवां नंदीश्वरद्वीप की जहाँ पर पूजन अर्चन की जाती है। तो चलिए आज हम देखते हैं इस पावन अवसर पर जो हमें सोनगढ़ से संदेश प्राप्त हुआ है उसमें क्या विशेष बात आई है। यह संदेश पूज्य बहन श्री बहन के 345 नंबर के बोल के आधार से लिया गया है। इसमें लिखा है, मोक्ष मार्ग का स्वरूप संक्षेप में कहें तो अंतर में ज्ञायक आत्मा को साथ यह थोड़े में बहुत कहा जा चुका है। सर्वार्थ सिद्धि के देव तैंतीस तैंतीस सागरोपम जितने काल तक धर्म चर्चा, जिनदेव स्तुति इत्यादि करते रहते हैं। उस सब का संक्षेप यह है कि शुभाशुभ भावों से न्यारा एक ज्ञायक का आश्रय करना, ज्ञायक रूप परिणमित करना, इस प्रकार का यहाँ पर संदेश हमें प्राप्त हुआ है। इसका हम सामान्य अर्थ समझते हैं। मोक्ष मार्ग का स्वरूप संक्षेप में कहें, यहाँ पर देखिए क्या बताया कि मोक्ष मार्ग का स्वरूप क्या है संक्षेप में, सारभूत। देखिए दो प्रकार के जीव होते हैं, एक विस्तार बुद्धि से समझने वाले और एक संक्षेप बुद्धि से समझने वाले। तो यहाँ पर संक्षेप में बताया है कि अगर हम कम शब्दों में समझें कि मोक्ष मार्ग का स्वरूप क्या है तो उसे क्या समझेंगे। तो यहाँ कहा कि अंतर में ज्ञायक आत्मा को साथ साथ रखें, यानी क्या कहा कि अंतर में ज्ञायक आत्मा का साथ हो। एकमात्र ज्ञायक आत्मा का साथ कहा है, परद्रव्यों का साथ नहीं कहा, देवशास्त्र गुरु का साथ नहीं कहा, जिनवाणी का साथ रखने का नहीं कहा। क्या कहा? अपने ज्ञायक स्वभाव आत्मा का साथ होना वही मोक्ष मार्ग है, क्योंकि यह निश्चय मोक्ष मार्ग है ना। व्यवहार से तो देवशास्त्र गुरु का समाधान का जो है साधन करना, उनका उनका अवलंबन लेना, वह व्यवहार मोक्ष मार्ग है। लेकिन निश्चय मोक्ष मार्ग क्या है? अपने ज्ञायक स्वरूप यानी शुद्धात्म तत्व की निर्णय अनुभूति करना, वह व्यवहार निश्चय से सम्यक दर्शन है। तो यहाँ पर निश्चय सम्यक दर्शन अपने ज्ञायक स्वभावी आत्मा के साथ को कहा है।
फिर यहाँ कहा कि सर्वार्थ सिद्धि के देव तैंतीस तैंतीस सागरोपम जितने काल तक, यहाँ क्या कहा, सर्वार्थ सिद्धि के देव उनकी आयु कितनी है, तैंतीस तैंतीस सागरोपम की आयु है। तो वहाँ पर वो क्या काम करते हैं, वो तो क, वो कभी मध्यलोक भी नहीं आते। जैसे अन्य देव तो पंचकल्याणक आदि क्रियाओं में कभी कभी मध्यलोक आदि आते हैं, नंदीश्वरद्वीप भी जाते हैं पूजन अर्चन करने के लिए, लेकिन सर्वार्थ सिद्धि के देव अपने स्थान से कहीं नहीं जाते। तैंतीस सागरोपम तक वो वहीं के वहीं रहते हैं और दिन रात आत्मा की चर्चा, पूरे समय उनकी एक जैसी बस तत्व चर्चा तत्व चर्चा ही चलती है। और वो तत्व चर्चा भी इतनी गहन और सूक्ष्म चलती है कि जो विषय एक बार आ गया वो दोबारा नहीं आता तैंतीस सागर तक। तो विचार कीजिए कि ऐसी कितनी आत्मस्वरूप की चर्चा होगी, कितने कितने विषय उसमें से निकलते होंगे कि जो एक बार चर्चा आई वो दो बार नहीं आए। अगर हम देखें तो हम अगर हमने मान लो कोई एक विषय लिया तो उसकी चर्चा करने में ही हमें एक विषय को कितनी बार रिपीट हो जाता है, लेकिन वहाँ पर तो वो विषय रिपीट ही नहीं होता। एक बार जो बात आ गई वो दोबारा नहीं आएगी, मतलब कितनी अलौकिक बात होती है। तो तैंतीस सागर तक, सागरोपम तक जो चर्चा की जाती है वो कितनी अद्भुत चर्चा होगी। इस प्रकार से अपने आत्म स्वभाव की महिमा यहाँ पर बताई है। क्या कहा फिर कि जिनेंद्र स्तुति इत्यादि करते रहते हैं। कौन? जो तैंतीस सागर की सागरोपम आयु वाले देव हैं, वे भी जितने काल पर्यंत तक धर्म चर्चा करते हैं, जिनेंद्र स्तुति आदि करते हैं, तो उन सब का सही संक्षेप में क्या कहें, तो उन सब का संक्षेप भी अगर बोलें, जो तैंतीस सागर तक जो धर्म चर्चा की उसका संक्षेप में कहें तो क्या कहेंगे कि शुभाशुभ भावों से न्यारा एक ज्ञायक भाव का आश्रय करना। क्या कहा? देखिए तैंतीस सागरोपम तक की आयु तक जो धर्म चर्चा की ना, उसका भी संक्षेप में क्या आया, एकमात्र अपने ज्ञायक स्वरूपी आत्मा का अवलंबन करना, उसका आश्रय लेना। और कैसा, शुभ और अशुभ दोनों भावों से हटकर एकमात्र ज्ञायक स्वभाव का अवलंबन लेना और अपने ज्ञायक रूप परिणमित होना, अपने उस ज्ञायक स्वभाव में ही परिणमित होना। देखिए अपने ज्ञायक स्वभाव का सबसे पहले तो निर्णय करना। क्या करना? सबसे पहले अपने ज्ञायक स्वभाव का निर्णय करना, उसका श्रद्धान करना, उसका ज्ञान करना और उसी रूप उसमें लीनता करना। बस यही कार्य करने योग्य है, इसके अलावा अन्य कोई भी कार्य करने योग्य नहीं है। यही मोक्ष मार्ग है।
ठीक है, तो इतना आपको क्लियर समझ में आ गया होगा। बहुत विषय देखे जाए तो बहुत सरल है कि अपने ही स्वभाव की पहचान करनी है। मैं कौन हूँ, बस यही तो हमें निर्णय करना है कि मैं कौन हूँ। सारे ज़माने को हमें जानना पहचानना नहीं है, एकमात्र अपने ज्ञायक स्वभाव आत्मा को ही जानना पहचानना है, उसी का निर्णय करना है। इसके अलावा और कोई अन्य कार्य करना नहीं है। तो इतना छोटा सा छोटा कार्य करना है और इसी में हमारा सारे संसार का परिभ्रमण रुक जाएगा। तो इस प्रकार आज इस यहाँ पर इस संदेश का अर्थ निकलता है। चलिए इतना आपको समझ में आ गया, इसका बारंबार चिंतन मनन करें। अब देखते हैं आज की रत्न कणिका में कौन से विशेष बात आई है। यहाँ पर श्रोता ने प्रश्न किया है, वर्तमान में जब तक हमारा पर्याय में राग विद्यमान है तब तक इस राग रहित स्वभाव की श्रद्धा कैसे हो? ये प्रश्न है। क्या प्रश्न है कि वर्तमान में जब तक हमारी पर्याय में राग विद्यमान है तब तक राग रहित स्वभाव की श्रद्धा कैसे हो? देखिए, जब राग पर्याय में विद्यमान है और हम बोलें कि राग रहित अनुभव करो तो ये कैसे हो सकता है? तो पहले राग छूट जाए तब राग रहित स्वभाव की श्रद्धा हो। इस प्रकार से यहाँ पर श्रोता ने प्रश्न किया है। तो इसका समाधान करते हुए कहा है कि ऐसे जीव राग को अपना स्वरूप मानकर सम्यक श्रद्धा नहीं करते और पर्याय दृष्टि को छोड़कर स्वभाव दृष्टि से अपने राग रहित स्वरूप का अनुभव नहीं करते। जिस समय क्षणिक पर्याय में राग है उसी समय राग रहित त्रिकाली स्वभाव भी साथ में पड़ा है। इसीलिए पर्याय दृष्टि को छोड़कर स्वभाव की प्रतीति करने पर उस प्रतीति के बल पर राग अल्पकाल में टल जाएगा। इस प्रकार से गुरुदेव श्री की चर्चा में यह विषय आया। देखिए, विषय को थोड़ा सा सूक्ष्म विषय तो बहुत है, सिर्फ समझने का है, दृष्टि का विषय है। यदि हमने दृष्टि को समीचीन रखकर समझा तो ये बहुत ही आसान है, और जब तक हमने दृष्टि प्रधान कथन को नहीं समझेंगे तो ये चीज़ हमारे सिर पे से बाहर चली जाएगी, समझ में नहीं आएगी। क्योंकि कहाँ पर बात पर्याय दृष्टि की चल रही है और कहाँ पर द्रव्य दृष्टि की बात चल रही है, ये हमें विचारणीय है। यहाँ पे कहा है कि ऐसे जीव, किस जीव को, जिसको राग होते हुए भी वो राग रहित मान रहा है, ऐसे जीव को। तो क्या कहा कि ऐसे जीव को राग को ही अपना स्वरूप मानकर श्रद्धा नहीं करते हैं। ज्ञानी जीव राग को अपना नहीं मानते हैं। उनकी पर्याय में रागादिक भाव उत्पन्न होंगे, क्योंकि रागादिक भाव तो कैसे हैं, औदारिक भाव है और विकारी पर्याय, विकारी भाव है, तो ये आत्मा में ही तो उत्पन्न होंगे, कोई जड़ में तो उत्पन्न होने वाले नहीं है। तो आत्मा में उत्पन्न होंगे, लेकिन फिर भी ज्ञानी जीव इसको अपना नहीं मानता, उसकी श्रद्धा नहीं करता है, क्योंकि पर्याय दृष्टि को छोड़कर स्वभाव दृष्टि से अपने राग रहित स्वरूप का अनुभव कर नहीं करते।
क्या कहा? पर्याय दृष्टि को छोड़कर स्वभाव दृष्टि से अपने राग रहित स्वरूप का अनुभव नहीं करते। कौन? अज्ञानी जीव। अज्ञानी जीव पर्याय दृष्टि में अपनापन करता है तो वह क्या करता है? अपने आप को रागी, द्वेषी, मोही, लोभी इस प्रकार से अनुभव करता है। लेकिन जो ज्ञानी जीव है वह अपने आप को क्रोध के काल में भी क्रोध रहित अनुभव करता है, लोभ के काल में भी लोभ रहित अनुभव करता है। इस प्रकार से जो ज्ञानी जीव है वह राग के काल में भी अपने आप को रागी अनुभव नहीं करता। तो जिस समय क्षणिक पर्याय में राग है उस समय राग रहित त्रिकाली स्वभाव भी साथ में पड़ा है। देखिए, जो ज्ञानी जीव की दृष्टि में भिन्नता है ना, या दृष्टि का विषय है, तो जो ज्ञानी जीव है वो राग के समय में भी जो हमारा वीतराग भाव है, राग रहित भाव है, वो वहाँ पर विद्यमान है ऐसा अनुभव करता है। किस प्रकार? जैसे अगर हम उदाहरण लें तो भाई जिस समय सोना है और सोने में पीलापन और उसके वो सारे गुण हैं, ठीक है ना। अब वो गुण होते हुए भी जब हमने वो सोने के बिस्किट को कंगन रूप में परिवर्तित किया, पर्याय उसकी बदली, तो क्या वो सोना वहाँ से हट गया? सोना ख़त्म हो गया, नष्ट हो गया क्या? क्योंकि अभी तो वो अंगूठी रूप था और अभी कैसा हो गया? अब कंगन रूप बन गया। तो सोना कहाँ गया? तो भाई सोना तो सोने में विराजमान है, वही सोना है, सिर्फ उसकी पर्याय बदली है, सोना नहीं बदला। तो ऐसे ही पर्याय के बदलने पर भी उसका द्रव्य स्वभाव कायम रहता है। जैसे शक्कर, शक्कर अभी क्रिस्टल रूप है, अब अगर उसको हमने जल में घोल दिया, डाल दिया, तो उसमें वो घुल गई। अब हम कोई कहे कि इसमें शक्कर कहाँ है दिखाओ, तो शक्कर तो है नहीं, तो नहीं, वहाँ पर वो घुलनशील अवस्था में भी शक्कर उसमें विद्यमान है, तो उसकी वहाँ पर सत्ता वहाँ पर है कि हाँ यहाँ पर इसकी सत्ता है। तो राग के काल में भी जो ज्ञानी जीव है वो ये जानता है कि राग इसका अंश नहीं है, स्वभाव में तो शीतलता है, स्वभाव में राग है ही नहीं, मात्र पर्याय में है। तो इस प्रकार से उसकी दृष्टि कैसी है? क्लियर दृष्टि है। तो फिर यहाँ पर कहा कि उसी समय राग रहित त्रिकाली स्वभाव भी साथ में पड़ा है, तो वो वहाँ से कहीं दूर नहीं चला जाएगा। और एक उदाहरण लेते हैं, जैसे समुद्र है। अब समुद्र में लहरें हैं, लहरें कैसी है? ऊपर ऊपर आ रही है, तो लहरें क्या है? पर्याय। और द्रव्य स्वभाव कैसा है? शांत। तो जिस समय पर्याय रूप में लहरें आ रही है उस समय शांत स्वरूप है कि नहीं है? तो है। कहाँ पर है? तो वो द्रव्य स्वभाव में नीचे नीचे शांत स्वरूप है जिसमें लहरें नहीं है। तो बोले कि दोनों एक साथ दिखे, तो एक साथ कैसे दिखेगी? जब पर्याय जब पर्याय रूप में दृष्टि जाएगी लहरों पे तो वो द्रव्य स्वभाव तो नीचे है ना, लेकिन ऐसा नहीं है कि पर्याय वहाँ से लहरें लहरें अलग हो गई और द्रव्य स्वभाव अलग हो गया, तो दोनों कैसे हैं? भिन्न भिन्न हैं। तो जब जो ज्ञानी जीव है वो इन दोनों को भिन्न भिन्न जानता है कि पर्याय अलग है और द्रव्य स्वभाव अलग है। इस प्रकार से उसकी दृष्टि में कैसी है, भिन्नता है। इसीलिए पर्याय दृष्टि को छोड़कर स्वभाव की प्रतीति करने पर उस प्रतीति के बल पर राग अल्पकाल में टल जाएगा। क्या कहा कि इसीलिए पर्याय दृष्टि को छोड़कर स्वभाव की प्रतीति करने पर किसको छोड़ना है, पर्याय दृष्टि को। क्यों? क्योंकि पर्याय कैसी है, एक समय की है, क्षणिक पर्याय है, एक एक समय में प्रतिक्षण विलीन होने वाली है और फिर नई पर्याय उत्पन्न होने वाली है, फिर विलीन होने वाली है। तो यानी वो जो प्रति समय बदलती हुई है, परिणमन करती हुई है, वो पर्याय कैसी है, आदरणीय नहीं है। जो द्रव्य स्वभाव है वो कैसा है, मूल स्वभाव है और उसका कभी नाश नहीं होता है, वो त्रिकाली कुटस्थ एक जैसा रहता है। इसीलिए दृष्टि किस पे करना है, जो एक साथ एक जैसा रहता है, जो प्रति समय बदलता रहे उस पर दृष्टि नहीं करनी है, स्वभाव पर दृष्टि रखनी है। तो इस प्रकार से स्वभाव की प्रतीति करने पर उस प्रतीति के बल पे अल्पकाल में ही उसका जो है मिथ्यात्व है वो कैसा है, टल जाएगा और उसका मोक्ष मार्ग प्रकट हो जाएगा। इस प्रकार से आज इस रत्न कणिका का यहाँ पर सार निकलता है।
सारभूत बात सिर्फ इतनी है कि अपने ज्ञायक स्वभावी आत्मा को पहचानना, बाहर के समस्त पर पदार्थों से दृष्टि हटाकर अपने निज शुद्धात्मा द्रव्य पर दृष्टि टिकाना। संक्षेप में मोक्ष मार्ग किसे कहा जाता है, अंतरंग के परिणाम कैसे होने चाहिए और तैंतीस सागरोपम तक की धर्म चर्चा का सार में सार क्या है। इस प्रकार से बहुत सारे प्रश्न हमारे अंतर में उठते हैं। इन प्रश्नों का समाधान हमें स्वयं ही खोजना है ये और किस प्रकार से मैं एक ज्ञायक स्वभावी आत्मा हूँ, इसकी अनुभूति करना है, इसका निर्णय करना है और इसी में लीन होना है।
आशा करती हूँ आपको आज का यह संदेश अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। आज हमारी कक्षा का समय यहीं पर पूर्ण होता है, इसीलिए हम यहाँ पर अब विराम लेते हैं और इसी प्रकार आप अपना चिंतन धारा को बार-बार बढ़ाते रहें, तत्व निर्णय पर जोर दें और अपने ही इस मनुष्य भव को सार्थक करें। जय जिनेंद्र।